अप नेपाल से इंडिया कब पहुंच री है तो इसके उपर हिंदुस्तान में फिलमें बनेगी बैप शिरीज्ञ पनेगी इसके उपर तुम पाकस्तान में बेटके देखोगे और अपना सर पीटोगे इस ने क्या नाख कटवा दी हमारे पाकस्तान की एक खाली एक लड़की है, जिसका नाथ सीमा हैदर है, पूरे इंदुस्तान को तिगनी का नाच नच वाजवाद लिए उसको वाजिवे कथल बोल दिया है, फत्वे निकाल दिया उसके लिए, तुम खुद भी इंडियन के कॉंटेक्ट में आई हो, तो तुम्हारी खुद की इंदी काफी अच्छी हो गय होगी होगी, बैतर होगी, आप सबसे पहले ही बता ही हमारे इंदुस्तानी भाइयों को, आप नेपाल से इंडिया कप पोच ली है, आप ने तो पेली मेरी दुख्तिरग पतली मैं भी आपसे कुछ एसे सवाल करना चारी हूँ कि हमारी सीमा है मैं पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी ह्कूमत के बहाव पे आप से पूछना चाहती हूं कि हमारी सीमा है को वापर सीमा आपार करा के कब भेज रहे हैं? तुम्हारी सीमा तो अब कभी आएगी नहीं है आने की सिर्फ एक ही शर्त है अगर वो तुम्हारी इसाय ने उसको प्लैंट करके भेजा है उसको ट्रेनिंग दे के भेजा है और जिस तरीके से वो मतलब काफी लोग उसके बारे में अच्छी बाते भी कर रहे हैं काफी बुर लेकिन मुझे लगता है कि वो एक इनोसेंट है और उसको हम नहीं बेजने वाले हैं अब उसको हिंदुस्तान की भावी बना के रहेंगे और पाकिस्तान के मूँपे जूता हम मारते रहेंगे मेरी बात सुने एक तरफ आप ये कह रहे हैं मेरी ओडियंस का भी खयाल है मैंने बड़े कॉमेंट्स डीड किये मेरी ओडियंस का भी खयाल है कि जो भारत आ गया वो तो भारत की अब बेटी बन गई अब हम उसको वापस नहीं भेजेंगे मगर मैं आपस जानना चाहती हू तरफ तो आपकी वो बेटी बन गई है दूसरी जाने वुस पर ड़ावट किये जा रहे हैं कि ये पाकस्तान से आई है रहिष्ट गर्द हो सकती है ये पाकस्तान से आई है किसी मन्थूबे के जी बिल्कुल सइब होगी तो इस रावब चीजों के जवाबात पाकस्तान की तो नहीं मिल रहे हैं मगर इंदुस्तान अभी तो बहुत से वसबसों का शिकार है और उस लिड़की वो उर्दुशुद बोलनी नहीं आती है मगर हिंदी वो बहुत अच्छी बोलती है जाते ही दिंदी भी लगा ली धरम बी बदल लिया साडी भी पहली स्टचिन के घरवा पाकिस्तान की जगे उस्टेलेः से आती स्विदन से हाती सउथ आफरीका से आती यह तक विएद्नाम से आ जाती नाइजरिया से आ जाती को हो ह्ला नी होता कोई मीडिया वाला में उसके पास म saràक ले नहीं जाता सरकार हैं अपने काम करती हैं जाचए आचके जयलेंकर उसक सब्सक्राइब पूरे इंदुस्तान को यह तो सुन लेजिए वह जो पाइस है आपको अच्छे से पता है और मैं भी बता देता हूं आपको और आपकी ओरियंस को पाकिस्तान की आई-एस है तो पाकिस्तान इससे पहले भी बहुत सारी लोगों को मतलब गुप्त जान करे लेने के लिए राज लेने के भारत के तो हनी ट्रेप करवाता रहता है हो सकता है मैं यह नहीं गयता नहीं है कि वो जो जो सीमा है वो भी विश्कन्या हो हो सकता रहा committed लेकिन उसके जाज पुरी नहीं हो जाती दया जो ऐसके बारे में तो कुछ बोलना बेकार है क्योंकि उसके पीछे 5 जाज एजन्सिया लग लिई हृग् मैंने बुला कि हिंदुस्तान को तिखनी कनाश नचाया हुआ है तो सोचे मेरे जिसी पांची और मिल गई या पांची सीमा और मिल गई तो क्या होगा आप जितनी भी पाकिस्तानी लड़किया हैं अंडर लेकिन वीजा लेकर आए अगर से मा की तरह सीमा नेपाल तक तक तो बिल्कुल वैलिट वीजा के साथ में उसके साफ तकलीफ ये थी कि उसको हिंदुस्तान का वीजा पाकिस्तानियों को आसानी से मिलता नहीं है चक्कर यह उसने तो मतलब उसके मैंने तीन चार इंटर्वी वगेरा देखे उसके अंदर भी उसने बोला कि मैंने काफी वार एपलाई गया लेकिन मेरे को हिंदुस्तान का वीजा मिला ली तो हमने यही रस्ता अपना है और उससे पहले भी वह एक बाद बिना नेपाल तक आ अंथ के चमधाला के तो तुम खुद भी अच्छी हो जाती है अब जब से तुम खुद भी इंगे dai कोंते हो तुममारी खुद की भी हंडी काफी बेल एक ता टो में लंग़े Marka तो सीमा तो तीन साल से उस सचिन के साथ बाते कर रही है, समझे भाबात तो, ऐसे उसको ही हिंदी अच्छी हो गई, और मैं भी इस चीज की दाद देना चाहता हूं सीमा की, उसका confidence लेवल है न, एक नंबर है वो मीडिया के केमरे देखके बिलकुल नहीं घवराती, मैं सच ब बंदी तो बिलकुल friendly है, उसको तो अच्छे पास बहुत है, आप इस चीज को confidence कह रहे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता ये भी चीज डाउट फुल है, यहां पर हमारे पाके, अब देखें, एक इंडियन, घरेलो, कोई भी अगर फीमिल है, मैं मान सकती हूं, वहोगी confident, ल कोई हाउसफाइब को मीडिया इतने confidence साथ face करने लग जाए, या मैं समझू के इश्क उसे वेडिया पार करवाता चला जा रहा है, उसमें दम उसके प्यार की वज़ा से आया है, क्या reason दिखाई दे रहे हैं, मेरे को तो तो देखो, इसके पीछे, तो मैं इतना investigation पमेंश के करीनी है, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि जैसे बहुत सारे लोगों के अंदर यह confidence होता है, कि वो camera friendly होते है, उनको camera देखते ही, मतलब मज़ा आता है, उनका confidence एक्दम आई हो जाता है, तो यह उसी टाइप की personality दिखती है, और जो बाते मतलब सचिन तो मतलब गूंगाज न में रही और यह विल्कुल एक कन्या ही रही और एक lover रही और अगर इसका कोई जाचुछी के साथ में नेटोक नहीं निकलता है, तो मैं guarantee ले रहा हूँ, इसको हिंदूस्तान की फिल्मों के अंदर भी आ जाएगी और इसके ओपर फिल्में भी बन जाएगी, फिल्मों की त हमारे हिंदूस्तानियों पर इतने आरोप लगाए जा रहे हैं, हमने तो सीमा को बुलाएगी, वो खुद चल के आई है, और हमारे यह तो जिसको जो भी शरन में आता हम शरन देते हैं, आप जैसे पाकिस्तान के अंदर राजा दाइश ने शरन दी ती सबसे पहले का सीम को तुम्हारे डापू धंकिया दे रहे हैं, असले, गोले, बम, गालू, मैंने आद कली वीडियो डाला है, भारत वाले समझ लो, यह जो है न हिंदू है, बढ़नी के, कश्मोर के, या कंदकोर्ट के हिंदू है, वो समझ लो, यह जो लड़की है, वापस करो, अगर जो कि इंडियो जोली किसी से प्यार करती है, भाग जाती है, इसमें पाकिस्तान के हिंदू को क्या मतलब, क्या तुम लोग उस तो शेहरी नहीं भानते हैं, और आज की निवज है आपके पाकिस्तान की, कि वहाँ पे हिंदू के जो नदी के किनारे वो रहते हैं, मतलब कैसे बात कर सकते हो हमारी सीमा के ओपर कैसे अगली उफा सकते हो हमारी सीमा, पाकिस्तानी सीमा बन गई हिंदूस्तान की सीमा, मैं चाहती हूं कि पाकिस्तान की सीमा एक दिन हिंदूस्तान के और हिंदूस्तान के सचिन पाकिस्तान के बने, ताकि ये दोनों मुलकों के तर इसके अंदर भी इसके अंदर भी देखो मैंना आपको काना दो दड़े बन गए हिंदुस्तान के अंदर भी एक दड़ा ऐसा है वो यह चाहता है कि हिंदुस्तान में रहे सीमा अगर इनोसेंट है और भारत सरकार उसको भारत की नाल लिगता दे लेकिन कुछ मतलब जो मुस् पाकिस्तान सरकार यह कर वारी हो कि उसके एक बोई फ्रेंड दो और मुझे तो इस रखता भी आने वाले टायम के अंदर पाकिस्तान की तरब से सो बोई फ्रेंड सीमा के वीडियो में आने लग जाएंगी सबसे पहले तो पती आया अब बोई फ्रेंड आ रहे है क्योंकि की बदनामी का काम है पाकिस्तान की बदनामी का काम सबसे अच्छा काम सबसे बुरा काम तो यह है कि पहले तो पाकिस्तानी लड़की हिंदुस्तान बाग गई है ठीक है एक मुस्लिम लड़की ने फिर हिंदु धरम अपना लिया और आपके वहां तो महलवियों ने उसको वा और रहे शांत रो इजद खराब हो रही है यहां पर अगर यहां पर एक पैसला अपनी जात के लिए करें तो यही होगा कि उनको हिंदुस्तान ही रह जाना चाहिए क्योंके पाकस्तान उनकी वापसी एक तो मुझे आगे जान को बहुत जादा खत्रा होगा जिस तरह कि यहां कि किया पॉइंट अपया उसके साथ रखा जा रहा है या अगर तक मैंने अभी तक जो भी देखा है समझा है और जाना है तो मुझे यह सा लगता है कि सरकार तो अपना काम कर रही है उचके गर पे आग मतलब कल भी investigation की टीम गई थी, आज भी जा रही है, पांच जार्ज एजंसिया उसकी चार्ज कर रही है, जब तक उनकी तरफ से green signal नहीं मिलता है, तब तक सीमा संदे के दाइरे में रहेगी, और भारत सरकार का जो सविदान है, जो हिंदुस्तान का कानून है, उसके अनुसार ही चल रहे ह क्योंकि उसको तो जेल भेज़ दिया था और उसके वकील ने, मतलब उन दोनों की एक ही दिन में जमानत हो गई थी, वो भी हिंदुस्तान का प्रोसेज है, उनको जमानत भी इसी शर्ट पर दी है, क्योंकि वो अपने घर से और जो उसका जो गाओ है, मतलब जो उसके लेला मजनु के बाद सीमा सचिन की कानिया सुनाई जाएगी, तब तो उसको में रिकूल लगता है, मैं आपको सच बता रहा हूँ, अगर सीमा को ग्रीन सिगनल मिल गया और जासूस नहीं निकली पाकिस्तान की, पाकिस्तान से ब्लैंट की नहीं निकली वो, तो इसके ओप हिंदुस्तान में फिल्मे बनेगी, बेशिरीजे बनेगी इसके ओपर, तुम पाकिस्तान में बेटके देखोगे और अपना सर पीटोगे, बोले इसने क्या नाख कटवा दी हमारे पाकिस्तान की, नाम रखवा क्या दिया, मुझे तो लगता है कि उसके बाद बहुत सी सीम हिंदुस्तानी लड़के, पाकिस्तानी लड़कियों को ट्राप का रहे हैं और फिर लड़के लिए बॉडल क्रॉस करके लड़कियां जो आ रही है, उनको दिखता है जो समस्ती इन चीजों को, तो हिंदु बने को राजी होती, आप भी तो देखो नेपाल आरी थे ना होती बिभी बना, पाकिस्तान से सताई हुई नहीं आएंगी हिंदुस्तान से बी तर्से हुए बहुत आएंगे और आपको क्या लगता है कि सीमा को इंदुस्तान में रेना चाहिए या इसको उसके चार बच्चों के साथ में पाकिस्तान बेज़ देना चाहिए लेकिन ये बात भी बिल्कुल 101% अगर सीमा पाकिस्तान गई उसके बच्चों को तो खेर कुछ ना होगा लेकिन उसको जरूर सुला दिया जाएगा क्योंकि पाकिस्तान में इंसान नहीं जलाद रहते हैं हैवान रहते हैं यह बात तो किसी से ढखी चुपी नहीं और यह बात आप भी अच्छी तरीके से जानते हैं आर रही बात फिजा खलीवा की तो उसकी पबजी आईडी ढूट रहा हूं आप लो देचे राम देचे राम देचे राम